नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका नमस्ते इंग्लिश में बहुत बहुत स्वागत है। हमेशा की तरह आज मैं फिर आपके लिए एक नया सेशन लेके आया हूँ। यह सेशन आपके अंग्रेजी बोलने और लिखने में काफ़ी लाभदायक साबित होगा।
आज के सेशन में हम कन्वर्सेशन Part 2 सीखेंगे। कल के सेशन में मैंने आपको बताया, अगर आप ऐसे व्यक्ति से बात शुरुआत करना चाहते हो, बातचीत शुरुआत करना चाहते हो जिससे आप पहले से नहीं जानते हो, और आपने देखा कि मैंने आपको सेशन के माध्यम से चार से पांच ऐसे वाक्य बताएं जो आप किसी के साथ में भी बातचीत करने में शुरुआत कर सकते हो। आज के सेशन में हम ऐसे व्यक्ति से बात करना सीखेंगे जिसे आप पहले से जानते हो।
इसके पहले मैं आज का सेशन शुरुआत करूं, आइए मैं आपको एक इंपॉर्टेंट जानकारी दे दूं। यदि आप फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना चाहते हो लेकिन परेशान हो, आपको समझ नहीं आ रहा है कि कहाँ से शुरुआत करें, तो मित्रों इस समस्या का समाधान नमस्ते इंग्लिश आपके लिए लेके आया है। आज ही आप प्ले स्टोर से नमस्ते इंग्लिश ऐप डाउनलोड कीजिए और अनलिमिटेड अकाउंट ज्वाइन कीजिए। यहाँ आप बोल बोल कर बिना किसी सहायता के फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना सीख सकते हैं।
तो चलिए दोस्त, आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, जैसा मैंने आपसे पहले कहा कि आज हम ऐसे किसी व्यक्ति से बात करना सीखेंगे या बात करने की शुरुआत करेंगे जिसे हम पहले से जानते हो। मान लीजिए यदि आप किसी से बात करना चाहते हो और उसका नाम अमन है, तो आप उसे हिंदी में अगर कहना चाहते हैं, अरे अमन तुम कैसे हो, तो आप उसको बोल सकते हो, Hey Aman, how have you been. फिर से मैं बोलता हूँ, Hey Aman, how have you been. आप इसको ऐसे भी बोल सकते हो, hello Aman, how are you. अगर मान लीजिए किसी अन्य व्यक्ति से बात करना चाहते हो जिसका नाम सूर्या है, तो आप बोल सकते हो, Hi Surya, how are you. तो ये दो अलग-अलग तरीके हैं किसी को बोलने के लिए। अगर अमन के साथ मिले आपको काफ़ी दिन हो गया है, हाँ, और अचानक अमन आपसे मिल जाए, तो आप बोल सकते हो, Aman, it's been a long time, how are you man, और how are you. इसका अर्थ ये होता है, अमन बहुत समय हो गया, कैसे हो।
ठीक है, तो ये हो गया दो अलग तरीका। अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति आपको अचानक मिल जाए, हाँ, और इस उदाहरण के लिए मैंने उस व्यक्ति का नाम अतुल चुना है, तो अगर अतुल आपको अचानक मिल जाए तो आप क्या बोलेंगे? Hey Atul, it's good to see you, what are you doing here? अर्थात अतुल, आपको देख के बहुत अच्छा लगा, आप यहाँ क्या कर रहे हो? और आप इसे ऐसे भी बोल सकते हो, what a surprise, I have not seen you in a long time, how have you been? ठीक है, और इसका जवाब इस तरह से भी हो सकता है, कैसे बोल सकते हैं कि wow, how long it's been, it seems like more than a year, I am doing pretty well, how about you? Okay, और अगर आपको बहुत संक्षेप में जवाब देना है तो आप इसको ऐसे भी बोल सकते हैं, not too bad, मतलब ठीक हो। ठीक है, तो दोस्तों आज हमने चार वाक्य सीखे। एक तो हमने सीखा कि अगर किसी व्यक्ति से आपको मिलना है, मिले हो जिसे आप जानते हो, और आप उसको ऐसे बोल सकते हो कि हाय अमन और hi Shaurya, how are you, और आप ऐसे भी बोल सकते हो how have you been. आप ऐसे अचानक कोई व्यक्ति मिल जाए काफ़ी दिनों के बाद तो आप बोल सकते हो Aman, it's been a long time, how are you. और अगर आपको ऐसे सरप्राइज के तौर पे बोलना है किसी को अचानक, तो आप ऐसे बोल सकते हो what a surprise, I have been not seen you in a long time, how have you been. ठीक है, तो मुझे आशा है दोस्तों ये तीन से चार सेंटेंस आप अपने डे टू डे के कन्वर्सेशन पे लाओगे और, और अच्छे से अंग्रेजी बोलना सीखोगे। कुछ इस तरह के और इंग्लिश रिलेटेड वाक्यों को सीखने के लिए नमस्ते इंग्लिश को डाउनलोड करें और अनलिमिटेड अकाउंट ज्वाइन कीजिए। नमस्कार।